तो अक्सर हमारे गाड़ियों की सारे पेपर वैलिड होने के बाद भी हम ट्रैफिक पुलिस से बच कर चलते हैं, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं ये डर रहता है कि वो ट्रैफिक पुलिस जो है वो किसी भी तरह का रीज़न दिखा करके हमारा चालान काट सकता है। सो, इसका रीज़न एक ही और सिंपल है कि वो हमारा ट्रैफिक रूल्स का ना जानने का फ़ायदा उठा करके हमारा Traffic Chalan काट देते हैं। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट है जो आपको गाड़ी चलाने के वक्त अपने साथ रखना है और उस डॉक्यूमेंट के बेस पे जो ट्रैफिक पुलिस है आपको टच भी नहीं कर सकता है और ना ही किसी तरह का चालान आपका काट सकता है। और इसी के साथ साथ मैं आपको दो ऐसे एप्लीकेशंस के बारे में बताऊंगा जो गवर्नमेंट ने खुद ही इशू किया है, जिसमें आप अपना व्हीकल का डॉक्यूमेंट्स इवन ड्राइविंग लाइसेंस भी सेव कर करके रख सकते हैं और वो ट्रैफिक पुलिस को दिखाने के लिए वैलिड भी है। तो वीडियो के एंड तक बने रहें क्योंकि मुझे पता है ये सारी जानकारी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकती है। तो सबसे पहली और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो ड्राइविंग के वक्त आपको अपने साथ रखना है और कोई भी ट्रैफिक पुलिस जो आपको पकड़े वो सबसे पहले आपसे इसी डॉक्यूमेंट का डिमांड करता है, वो है ड्राइविंग लाइसेंस। क्योंकि ड्राइविंग लाइसेंस जो है एक पर्सन को ऑथोराइज करता है कि आप जो है वो पर्टिकुलर क्लास ऑफ व्हीकल जो आप चला सकते हो। सो, अगर आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस कैरी नहीं करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर या अदर ऐप्स स्टोर से डिजी लॉकर एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इशू किया है, और उस पर आप अगर अपना ड्राइविंग लाइसेंस को इशू करते हो तो वो verified by the motor vehicle department रहता है, इसलिए वो ड्राइविंग लाइसेंस हर ट्रैफिक डिपार्टमेंट में एक्सेप्टेबल है। हर ट्रैफिक पुलिस के सामने आप उसे दिखा सकते हो, वो एक्सेप्टेबल है। दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की अगर हम बात करें जो आपको ड्राइविंग के वक्त अपने साथ रखनी है, वो है गाड़ी का स्मार्ट कार्ड, जिसे हम ब्लू बुक भी कहते हैं। सो, एक गाड़ी का ओनरशिप, वो गाड़ी का ओनर कौन है, क्या क्लास का ये गाड़ी है, वो सारा डिटेल्स गाड़ी के ब्लू बुक में रहता है। Okay, so blue book carry करना चाहिए। सपोज मान लो आप किसी फ्रेंड्स का या अपने फादर्स का या अदर रिलेटिव्स का गाड़ी चला रहे हो, तो जाहिर सी बात है आपका लाइसेंस का जो डिटेल, आपका लाइसेंस में जो आपका नाम है वो स्मार्ट कार्ड के नाम से मैच नहीं खाएगा, जिससे ट्रैफिक पुलिस समझ जाते हैं कि गाड़ी का ओनर कोई और है और गाड़ी जो ड्राइव करे वो कोई और है, तो इस पर भी वो आपको फ़ाइन दे सकते हैं। सो महज आपको कुछ नहीं करना है, अगर ऐसी कोई बात है, सौ डेढ़ सौ रुपये खर्चा होता है, आपको एक ऑथोराइजेशन बना लेना है जिसमें जो ओनर है गाड़ी का वो आपको ऑथोराइज करता है एक साल के लिए कि आप ये गाड़ी चला सकते हो। उस ऑथोराइजेशन से आप क्या है इस मूवमेंट में बच सकते हो। तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है एक वैलिड इंश्योरेंस। तो हर एक गाड़ी का एक वैलिड इंश्योरेंस होना बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं हुआ तो इस पर क्या है ट्रैफिक पुलिस फ़ाइन दे सकती है आपको।
चौथी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है एक वैलिड पोल्यूशन। सो आपकी गाड़ी का जो पोल्यूशन है वो भी एक वैलिडेशन के अंदर होना चाहिए। तो आप अपने गाड़ी से कहीं भी जाओ, ये चार ही डॉक्यूमेंट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसे आपको कैरी करना है, जिसे आपको अपने साथ ले जाना है। सबसे first and foremost driving licence, उसके बाद उसी गाड़ी का ब्लू बुक। अगर ब्लू बुक किसी और के नाम से, ओनरशिप किसी और के नाम से, तो आप ऑथराइजेशन पेपर बना सकते हो। इसी के साथ साथ इंश्योरेंस और पोल्यूशन, ये चार बेसिक से डॉक्यूमेंट है जो हर एक ट्रैफिक पुलिस देखने को मांगता है। इसके अलावा कुछ कुछ माइनर चीज़ों पे भी ट्रैफिक पुलिस जो है वो फाइन आपको दे सकता है। फॉर एग्जांपल, आपका अगर बाइक में लुकिंग ग्लास ना लगा हो तो मोटर व्हीकल एक्ट में इसका प्रोविज़न है कि लुकिंग ग्लास अगर आपका ना हो तो इस पर फाइन आपको दे सकता है, इस पर आपका चालान कट सकता है। आप अगर अपने गाड़ी को मॉडिफाई कराते हो, उसका हेडलाइट को अगर चेंज करवाते हो, हेडलाइट इस तरह का लगाते हो जो सामने वाला को आइस को अट्रैक्ट करता है और सामने वाले को बॉदर करता है। आप अपने गाड़ी को किसी भी तरह से मॉडिफाई नहीं कर सकते हो without the prior permission of the motor vehicle department. इन सब चीज़ों के लिए डिफरेंट डिफरेंट फाइन जो है वो इम्पोज किया गया under motor vehicle act and different different amendment के साथ। उसके लिए मैं अलग वीडियोस बनाऊंगा कि किस किस सेक्शन में कितना फाइन इम्पोज किया गया और सब्सिक्वेंट में क्या फाइन है। ओके, तो बात करते हैं दो एप्लीकेशंस की। तो सबसे पहला एप्लीकेशन है एम परिवहन, जिसमें आप अपना व्हीकल का जितना भी डिटेल्स है सबको सेव रख सकते हैं और वो verified by the motor vehicle department होता है। सो हर एक ट्रैफिक पुलिस में वो क्या है, एक्सेप्टेबल है। आपको किसी भी तरह के डॉक्यूमेंट को कैरी करने की ज़रूरत नहीं है खुद के साथ। महज आप एम परिवहन में अगर अपने गाड़ी के साथ डिटेल्स को एक ट्रैफिक पुलिस को दिखा दें तो ट्रैफिक पुलिस को उसे एक्सेप्ट करना ही होगा। क्यों? क्योंकि एम परिवहन जो एप्लीकेशन है वो इशूड बाय द गवर्नमेंट है और उसमें जितने भी डिटेल्स रहते हैं वह सब verified by the motor vehicle departments होते हैं। दूसरी जो ऐप्स है वो है डिजी लॉकर, जिसमें आप अपना लाइसेंस को सेव रख सकते हैं और ये एप्लीकेशन जो है issued by government of India है और वेरीफाइड। अगर आप इसमें लाइसेंस को सेव रखते हो तो लाइसेंस जो है आपका वो verified by the motor vehicle department होगा और ये भी हर एक ट्रैफिक पुलिस में एक्सेप्टेबल होगा। ट्रैफिक पुलिस को उसे एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। तो फाइनली हम लोगों को अब ट्रैफिक पुलिस से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो चार मैंने आपको बताया, वो आपको वैलिडली अपने साथ रखना है, अपने पास रखना है। अगर आप अपने पास नहीं रखना चाहते हो तो वो एम परिवहन के एप्लीकेशन में सारे डॉक्यूमेंट्स गाड़ी के और लाइसेंस को डिजी लॉकर में रख करके भी बेफिक्र राइडिंग या ड्राइविंग कर सकते हो और आपकी किसी भी तरह की चालान नहीं कटेगी। होपफुली वीडियोस जो है इन्फॉर्मेटिव लगी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी लीगल नॉलेज के साथ। Thank you for watching my videos.